आज जिस प्रेटिकर के बार में बात करेंगे उसको नाम है ट्यूब लाइट की तीन कंपोनेंट रहते हैं जैसे आप यहां देख रहे हैं पहला रहेगा आपका इस्टाटर तूसरा ट्यूब लाइट और तीसरा रहेगा चौप यहां इससे अपन बैलस्ट के नाम से भी जा कि गएल में बनारा हैं यह कुछ इस तरके आपको जाएं गदी है यह इस तरके अधर बालब हागे प्राज माना मना रहा है यह छोग में पाग इख दीखाए रहा है यह दحता है ब्राइम मेटे लिक श्ट्रीप का याणी इंडियम कहें तो द्वी ढात्वेक पत्ती यह दो तात्वों से मिलके बनी होई पत्ती होगती हो पती और इसके अंदर नियॉन गयस भरी होती है विज आपको दिखान दे रहा है, ये पूरे पूरे कांस का बना रहता है, इसके अंदर बायो मेटलिक पती लगी घृती है और इसके अंदर एक नियॉन गयस भृई जाती है और यह आप करता है capacitor और यहां रहेंगे आपके point, contact point जहां आप इसको supply से जूड़ते हैं दूसरी कमट के बारें बात करेंगे तो वह आपका tube यह हम tube के बारें बात कर लगते हैं यह मनेक tube बनाई है, इस tube के दोनों side में आपका filament रहता है इस side में बेका filament रहेगा इन दोने बीच किसी फिला का कोई contact नहीं रहता है इसका filament एक side में इसका filament भी दूसरी side में रहता है इसे अपन tube कहते हैं और तीसरा जो आपके भाग देता है वो रहता है चौक या बैलेस्ट तो इसकी drum भी आपको डिसी आपक देख लाते हैं यह मैंने इसके तरह कोईल बना दी यह इसके दूपांट हो गए इस कोईल के ऊपर यह डिजाइन रहती है इसका इसके पॉइंट रहते हैं चौक के यह आपका चौक रहता है यह चौक रहता है आपका यह होता है सप्लाई के पॉइंट इसको यह कुछ इसप्राइब रहते हैं आप इस जो ट्यूब रहते हैं इसको अपन असेंबल करेंगे लागा हैंगे चोड़ी में को यह मैं सबसे परें ट्यूब बना लेता हूं सबसे परें ट्यूब बनाके उसके एक साइड में आप इस ट्रट लगा दीजिए और दूसरे वाले पाग में आप चौप लगा दीजिए आपके उपर वाले पाग में आपको इस ट्रट लगाना है और निच्छे पाग में आपको चौप लगाना है जैसे ही इसको आप ऐसे की सप्लाइद दोगे तो यह ट्यूब लाइट जलना सुरू हो जाएगी आपके लिए